बोजपरी सुपस्टार पवन सिंग की पतनी जोती सिंग का कल जनम दिन था भाई उनको हम बिलेटेड वाला हैपी बद्दे कर रहे हैं लेकिन भाई दिल जीत लिया है आज पवन सिंग की वाइफ ने अब आप ये जानना चाहते होंगे कि क्या किया तो भाई जनम दिन कोई मनाए तो जोती सिंग जैसा मनाए वरना न मनाए जी हाँ जोती सिंग कुछ ऐसे लोगों के बीच गई जो जरूरत मंद हैं और उन्हीं के बीच जाकर उन्होंने अपना बद्दे सेलिब्रेट किया और इसकी एक क्लिपिंग अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट की और बताया कि ये मौका उनके लिए बहुत खास था और ये भी कहा कि इससे पहले उन्होंने ऐसा अपना बद्दे कभी सेलिब्रेट नहीं किया था और उन्होंने इसमें ये भी कहा कि ऐसे लोगों के साथ समय बिता कर उन्हें बहुत अच्छा महसूस हो रहा है भाई अच्छा तो महसूस होगा ही जब आप कोई नेक काम करो तो उस नेक काम के लिए आपको अच्छा महसूस होता ही है वैसे अच्छा लगा कि जोती सिंग ने जरूरत मन लोगों की बारे में सोचा और अपना सबसे स्पेशल पावन सिंग भी अपना बर्दे सेलिबरेट करते हैं और पावन सिंग से इंसपायर होकर जोती सिंग ने भी यही किया कि वो अपना बर्दे बहुत ही स्पैशल लोगों के साथ सेलिबरेट कर रही है वैसे जोती सिंग से सीख लेनी चाहिए भोजपुरी इंडस्ट्री की उन सभी बड़े एक्टरों को जो अपना बदे बड़े ही आरिशान से फाइस्टार होटल में या फिर पड़े ही ताम जाम से नवावी स्टाइल में सेलिब्रेट करते हैं जी हाँ हमारे भोजपुरीय स्टार से सीख लेनी चाहिए जोती सिंग से क्योंकि जिस तरह से जिस सादगी से उन्होंने अपना बड़े सेलिब्रेट किया इसमें दो फायदे होते हैं कि आपके दिल को सुकून मिलता है दूसरे दुआएं तो भर भर के मिलती हैं तो भाई जोती सिंग के इसने काम के लिए प्रिस्टीजियस वोक के लिए उनको दिल से धन्यवाद और भाई हम यह कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए झाल